बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से, जहां वॉर मेमोरियल पहुंचे नरेंद्र मोदी। हम आपको बता दें, नरेंद्र मोदी ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी और मोदी के साथ राजनाथ सिंह जो कि रक्षा मंत्री हैं भी मौजूद रहे। हम आपको बता दें, वॉर मेमोरियल पर शहीदों को नरेंद्र मोदी ने श्रद्धांजलि दी। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो कि आ रही है दिल्ली से। हम आपको बता दें, प्रधानमंत्री पद के लिए मनोनीत नरेंद्र मोदी और भाजपा नेता राजनाथ सिंह शपथ ग्रहण समारोह से पहले राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पहुंचे और श्रद्धांजलि अर्पित की। ये बड़ी खबर हम आपको अपनी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जहां मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद रहे, जिन्होंने मिलकर वॉर मेमोरियल में श्रद्धांजलि अर्पित की। हमारी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तस्वीरें, जहां वॉर मेमोरियल पहुंचे नरेंद्र मोदी और राजनाथ सिंह। हम आपको बता दें, नरेंद्र मोदी ने शहीदों को श्रद्धांजलि दी राजनाथ सिंह के साथ। वहीं वॉर मेमोरियल पर श्रद्धांजलि दी, शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। हमारी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तस्वीरें, जहां माननीय नरेंद्र मोदी श्रद्धांजलि अर्पित करने जा रहे हैं शहीदों को। वहीं मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इस मौके पर मौजूद रहे। हम अपनी टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं साफ तस्वीरें, जहां माननीय नरेंद्र मोदी पूर्व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ शहीदों को श्रद्धांजलि देने राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पहुंचे। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो कि आ रही है दिल्ली से, जहां वॉर मेमोरियल पहुंचे माननीय नरेंद्र मोदी पूर्व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ। वहीं हम आपको बता दें, नरेंद्र मोदी ने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर मोदी के साथ पूर्व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मौजूद रहे। वहीं वॉर मेमोरियल पर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। ये बड़ी खबर हम आपको बता दें, जहां प्रधानमंत्री पद के लिए मनोनीत नरेंद्र मोदी और भाजपा नेता राजनाथ सिंह शपथ ग्रहण समारोह से पहले राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पहुंचे और श्रद्धांजलि अर्पित की। हमारी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं साफ तस्वीरें, जहां माननीय नरेंद्र मोदी शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए नजर आ रहे हैं।